हेलो दोस्तो आप सभी का फिर्स एक नए वीडियो में स्वागत हैं दोस्तो एक हमारे मित्र ने हमें कमेंट किया था कि हम यूटूब पे अपना वीडियो कैसे अपलोड करें तो आज इसी टॉपिक पे मैं आप लोगों को मैं बात करने वाला हूँ और कुछ सिखाने वाला हूँ बने रहे हमारे चैनल पे चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकरेशन को आन कर लिए चीगा दोस्तो यूटूब पर वीडियो अपलोड करने का जो तरीका होता है आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा देखो मैं जिस तरह अपलोड वीडियो करता हूं वैसे ही आप लोगों को वीडियो अपलोड करना है आने था आपका वीडियो कभी भी वायरल नहीं होगा तो करना यह है कि देखो हमें तीन ऑप्शन मिलता एक होता है पब्लिक का एक होता है Unlisted का एक होता है Private का तो हमें हमेसा वीडियोज को न Unlisted में ही करके अप्लोड करना चाहिए मान के चलिए कि आप तुरंट कोई वीडियो अप्लोड करते हैं तुरंद वीडियो पब्लिक हो जाएगा तो फिर आपका भीयोर नहीं आता है तो आप लोगों को गाई जिसी टॉपिक पे आज मैं बताने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ तो चलते हैं स्क्रीन रिकोर्डर पे आप लोगों को समझाते हैं कि कैसे अपलोड किया जाता है पहला वीडियो तो दोस्तों वीडियो अपलोड कैसे किया जाता है मैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डर पर आ गया हूं और इस स्क्रीन रिकॉर्डर पर से मैं आप लोगों को कुछ चिखाने वाला हूं तो मैं आता हूं बैक साइड और आप लोगों को इस वीडियो को ध्यान से देखना है मान क इस वीडियो को अपलोड करना है तो कैसे किया जाता है तो अब हम अपने चैनल पे गए हम अपने चैनल पे गए और यहां से हम अपने चैनल पे आते हैं प्लस वाले प्लस पे कर दिये ठीक है तो इस वीडियो को अपलोड करने का जो तरीका होता है आप अच्छे से समझ आपमान के चलिए कि हमें इस वीडियो को अपलोड करना है अब सबसे पहले ध्यान रखेगा कि जब भी आप वीडियो को अपलोड करें तो यह जो लिखा हुआ है विजिबिलिटी यह क्या है कि अनलिस्टेट में होना चाहिए यहाँ पर देखें तीन आपको मिलता है देख रहे हैं यह public का option मिल रहा है एक unlimited का option मिल रहा है एक प्राइबेट का एक schedule का चार option मिल रहा है तो schedule क्या होता है आपको समझाते हैं पहले अच्छे से public पे अगर आप upload यहां पे कर दिये तो आपका जैसे ही वीडियो अप्लोड हो जाएगा तुरंत पबलीक हो जाएगा तो ऐसे नहीं करना है हमेशा अनलिष्टेट पे करना है ताकि आप कोई प्राइबेट कर रखें वीडियो को तो जिसको चाहेंगे नम्मर होता है अपना दे देंगे उस पर सेर करेंगे तो उसको दिखाई देगा और सीडियूल पर क्या होता है कि आप यहां से चाहे एक मैना पहले सीडियूल कर सकते हैं चाहे दो मैना पहले कर सकते हैं चाहे दो च यहां option पर जाना है हमें unlisted पर upload करना है तो unlisted पर हमें upload upload करना है मान के चलिए कि मैंने लिख दिया family blog अब मैंने इसका title मान के चलिए मैं अभी सिर्फ ऐसे title डालके अब मैं इसको upload कर दिया तो अब इसको upload करने का अब यही तरीका होता है कि ऐसे ही इस वीडियो को upload आप करें हमेशा आप याद रखेगा कि वीडियो जब भी upload करें तो unlisted में ही करें क्योंकि unlisted में करते हैं तो सही रहेगा अनिथा ऐसे नहीं होगा तो आप लोगों को हमने अच्छा से समझा दिया है कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा और हमारे चैनल पर अगर नए है तो प्लीज रिक्वेश्ट है आप लोग सब्सक्राइब कर लिजेगा तो बस आज के लिए इतना ही